Hello friends, welcome back to the Mnn cooking style. तो आप सभी लोगों का मन कुकिंग स्टाइल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, Navratri आ गई है और सबसे पहले आप सभी लोगों को Navratri की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरी आगे आने वाली नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। Thank you.
तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ navratri special recipe, जिसे आप एक बार बनाकर पूरी Navratri एंजॉय कर सकते हैं। और ये बनाने में इतनी ज़्यादा इजी है, आपको इसमें कोई भी झंझट महसूस नहीं होगा। तो फटाफट से बनने वाली इस रेसिपी को चलिए फटाफट से बनाना शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर 200 ग्राम के करीब ले ली है मूंगफली के दाने। ये कच्ची मूंगफली है और देखिए इस तरीके से इनका छिलका उतारने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। तो इसका छिलका आसानी से उतर जाए उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम इसे एक कढ़ाई में डाल देंगे और इसे रोस्ट कर लेंगे ताकि इसका छिलका आसानी से उतर जाए और इसके अंदर कोई भी स्मेल या फिर सीलन ना रहे। इस तरीके से फ्रेंड्स, अगर मूंगफली में थोड़ी बहुत स्मेल या सीलन हो वो भी ख़त्म हो जाती है। तो सिर्फ हमें यहाँ पर चार से पाँच मिनट तक ही इसे अच्छे से रोस्ट करना है और चार से पाँच मिनट में ही ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर ये अच्छे से रोस्ट होनी शुरू हो गई है। इसका छिलका यहाँ पर आपको ब्राउन नज़र आ रहा होगा। तो अब ये ऑलमोस्ट रोस्ट हो चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि ये ठंडी हो जाए और इसका छिलका आसानी से हम उतार पाएँ। तो इसको अब मैंने शिफ्ट कर लिया है प्लेट के अंदर और चार से पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ने के बाद देखिए इसका छिलका कितना इजीली निकल रहा है। तो इस तरीके से अपने हैंड से मसलते हुए हम सारा का सारा छिलका इसका बड़ी इजीली निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट सारी की सारी मूंगफलियों का छिलका निकल गया है और कुछ दानों का यहाँ पर छिलका नहीं निकल पाया है। तो इससे फ्रेंड्स कोई भी हमारी रेसिपी में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर अब मूंगफली के दानों को मैंने मिक्सर जार में डाल दिया है और साथ में वन टेबल स्पून यहाँ पर डालेंगे सेंधा नमक, क्योंकि व्रत में हम सेंधा नमक ही यूज़ करते हैं। साथ में डालेंगे वन टेबल स्पून इसमें जीरा और चार से पाँच यहाँ पर मैंने डाली है सूखी लाल मिर्चें। आप चाहें तो रेड चिली पाउडर भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और वन फोर्थ ग्लास यहाँ पर मैंने पानी डाला है और पानी डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसका पेस्ट आप देख लीजिए, इस तरीके का होना चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अगर आपका पेस्ट यहाँ पर पतला बन जाएगा तो आपकी रेसिपी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो यहाँ पर कुछ दाने इसके ग्राइंड नहीं हुए हैं तो आप उन्हें ग्राइंड मत कीजिए, उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा।
अगर आपके पास पाइपिंग बैग है तो आप उसके अंदर डालकर भी इन पकौड़ियों को बना सकती हैं और अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो आप इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा अपने हैंड में लेकर इन पकौड़ियों को बना सकती हैं। ये फ्रेंड्स बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही डिलीशियस पकौड़ी बनकर तैयार होती हैं। तो फास्ट के टाइम पे अगर आपको ये इस तरीके का चटपटा सा कुछ करारा सा खाने को मिल जाए तो फिर कहने ही क्या। थोड़ी सी इसके साथ आप चाय बना लीजिए और चार पाँच इन पकौड़ी को खा लीजिए, आपको बिल्कुल भी भूख महसूस नहीं होगी और मूंगफली आपको एनर्जी भी देगी। तो बस एक बार आपको इसे बनाकर रख लेना है और पूरी की पूरी Navratri आप इसे खा सकती हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इसमें सिर्फ हमने मूंगफली और कुछ मसालों का ही यूज़ किया है। तो यहाँ पर देखिए ये गोल्डन ब्राउन हो गई है और कितनी अच्छी पकौड़ियाँ इसकी बनकर यहाँ पर तैयार हुई है। तो इसे हमने गोल्डन ब्राउन करना है यहाँ पर ताकि थोड़ी सी ये कुरकुरी बने। तो गोल्डन ब्राउन होने के बाद अब हम इसे झरनी से झाड़ते हुए एक प्लेट के अंदर शिफ्ट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कोई भी ये नहीं बता पाएगा आपने इन पकौड़ियों को सिर्फ मूंगफली से बनाया है। ये बिल्कुल ऐसी लग रही हैं कि जैसे आपने इसके अंदर बेसन या फिर मैदा ऐड किया हो। ये बिल्कुल ईज़िली सिर्फ और सिर्फ मूंगफली से बनकर तैयार हो जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने दूसरी बार फिर से इसे डाल दिया है और इसे भी हम फ्राई करके निकाल लेंगे। और पूरे नवरात्रे इस डिलीशियस रेसिपी को एंजॉय कीजिए चाय के साथ और इसके मज़े लीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा भी इजी लगी हो, Navratri के लिए यूज़फुल लगी हो, तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को like कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और साथ ही मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि इस Navratri की फास्ट में वो भी इस रेसिपी का आनंद ले सकें। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा भी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा मेरे चैनल को। और ऐसी ही और रेसिपीज़ के लिए फॉलो कीजिए mnn cooking style को। तो फिर से आप सभी को Navratri की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।